असलाम अलेकूम, वीवर्ड्स, I am Faisal Islam जैसे कि हम जानते हैं कि सक्रीन रिकॉर्डिंग जो है वो बहुत इंपॉर्टन रोल रखती है अगर हम PC की सक्रीन को रिकॉर्ड करना चाते हैं तो बहुत से ऐसे सॉफ्टवेर्स हैं जिनको हम यूज करते हुए अपने PC की सक्रीन जो है उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं हमारा बेसिकली परपस यह होता है कि स्टूडेंस जो है दूरिंग लाइव लेक्चर्स हम वीडियो कॉल के दरान जो है वो रिकॉर्ड करना चाहरे होते हैं तो बहुत इंपोर्टन्ट इसकी वैलियू है इसकी बहुत इंपोर्टन्स है हमारी डेली लाइफ के अंदर कि अगर हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सके ऐसे लेक्चर्स होते हैं कि जो लाइव चल रहे होते हैं तो हम उनकी रिकॉर्डिंग के लिए भी इफ्रैन टूल को अचारे होते हैं, तो मैं आपके सामने different five जो है ऐसे tools की आज बात करूगा कि जिनको use करते हुए हम अपनी screen को record कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, वो भी आप इसी video के अंदर देख सकते हैं, तो first of all, जो most important free tool है, और बहुत ही अच्छा tool है, जिसके through, हम जो है, अपनी video को record कर सकते हैं, that is filmora, ठीक है, filmora screen recorder, तो यह इसका link का आपको सामने नजर आ रहा होगा, screen के उपर, filmora wandershed.com screen recorder, simply आप filmora wandershed लिखेंगे, तो आपके सामने यह आ जाएगा, ठीक है, तो यहां से आपने इसको download कर लेना, description के अंदर भी मैं यह link दे दूँगा, तो सबसे पहला जो software है, कि जो most important role play करता है, recording video, even कि मैं खुद भी इसी software को use करके, आपकी आज की यह जो video है, इसको record कर रहा हूँ, इसका interface कुछ आपके सामने इस तरह से आएगा, इसके अंदर हम editing भी कर सकते हैं, तो next video के अंदर मैं आपको दिखा दूगा, कि किस तरह से हम editing कर सकते हैं, जो आपके पास यह software, जो है download हो जाए, आप इसको install कर ले, तो then आपने इसके interface के अंदर, आपको यह record की एक option नजर आ रही होगी, आपने यहाँ पे record के उपर click करना है, तो आपके सामने different options है, record from webcam यानि कि आप webcam के थूँ जो है, अगर video record करना चाहरे है, second is record PC screen, कि अगर आप PC की screen को just record करना चाहरे, like जैसे मैंने यह screen की हुई है, third is record voice over कि simple, अगर आप voice को record करना चाहरे हो, तो आप यहाँ से कर सकते हो, ठीक है, तो basically, यह record हो रही है screen, so that's, इसको मैं दुबारा से use नहीं कर सकता, तो यह first बहुत ही important और बहुत ही अच्छा tool है, कि जिसके अंदर हम अपनी video को यह screen को record कर सकते हैं, boundary share film हो रहा, ठीक है, इसके अंदर हम editing भी कर सकते हैं, different tools को इसमें मौझूद है, तो हम उनके थूँ video को edit भी कर सकते हैं, ठीक है, तो number one tool was wonder shell film हो रहा, second tool is ice cream screen recorder, यह भी आपके सामने मौझूद होगा, ठीक है, तो इसके थूँ screen को shoot भी कर सकते हैं, capture हम उसको record कर सकते हैं, यह आपके सामने आ रहा होगा, ठीक है, हम जैसे ही इसके उपर click करेंगे, इसको install करने के बाद, आप internet से ice cream screen recorder को download कर सकते हैं, तो जैसे ही full screen के उपर click करेंगे, हमारी recording है यह देख सकते हैं, ठीक है, यह record होना शुरू हो जाएगी, यह देख सकते हैं, तो यह बहुत अच्छा टूल है, जिसके अंदर आप video जो है, वो record कर सकते हैं, उसके अलावा इसमें, आप different तरह की options जो है, like, आपके सामने यह boxes, उसके बाद highlighter भी है, ठीक है, और different तरह की चीज़े हमारे सामने यह रेख सकते हैं, different तरह की, ठीक है, तो हम इसके through भी जो है, वो screen को record कर सकते हैं, that is a second type of screen recorder, यह आप कह सकते हैं कि यह second, एक ऐसा software है, कि जिसके through हम, जो screen है, उसको record कर सकते हैं, ठीक है, यह आपके सामने आ चुका है, third, screen recorder, recording tool जो है, वो हमारे पास है, that is OBS, ठीक है, open board caster software, यह भी मैंने अपने पास install किया हुए, यह आप यहाँ से download कर सकते हैं, यह website के address आपको नजर आ रहा होगा, link description में भी आपको यह मिल जाएगा, यह tool है, यह एक ऐसा software है, कि जिसके थूर एक तो हम voice record कर सकते हैं, videos के अंदर, mac operating systems के अंदर, linux के अंदर, ठीक है, तो उसके लाबा, इसको हम जो है, live से training के लिए भी use कर सकते हों, अगर आप video को live लेके जाना चाहरे हो, तो आप इसके थूर जो है, यह भी software एक यूज होता है, हमारी सकरीन को record करने के लिए, basically, तो लेकि इसमें यह problem है, कि इसको हमें purchase करना पड़ता है, यह free हमारे पास नहीं है, कुछ time के लिए तो free होगा, trial version इसका हमें मिल जाएगा, लेकिन बाद में इसका यही interface आपके सामने आएगा, आप इसको यह देख सकते है, start streaming के आप इसको live YouTube और यह different दिये होगा है, like YouTube है, Logitech है, उसके बाद Twitch है, Facebook है, उसके आप अगर live streaming करना चाहरे है, live videos जो है वो चलाना चाहरे है, तो इसके लिए आप इस tool को use करते हो, खीक है, तो मैं यह आपको interface इसका रखा सकता हूँ, यह आपके सामने आ रहे हैं यह देख ले, start streaming, start recording, virtual camera और यह different इसमें options मुझूद होती है, तो हम इसके थूरू जो है अपनी वीडियो को record कर सकते है, फोर्च जो हमारे पास tool है, that is screencastify, यह हमारे सामने एक tool है, इसको अगर हम जो है वो install करने के, basically यह देख सकते है, कि किपने video create हुए 2020 में, ठीक है, यह आपके सामने feedback दे रहा है, तो इसको हमने यह basically एक extension होगी, जिसको हम जो है, chrome के अंदर, जो है वो add कर देंगे, ठीक है, कि उस extension के add करने से ही, हमारी जो screen है, वो record होना शुरू हो जाएगी, ठीक है यह आप देख सकते हैं, तो यह उसकत हम use कर सकते हैं, जब हम live जो है, कोई भी video को record कर रहे हैं, यह live count कर रहे हैं, तो just हम इसको browser के अंदर, just use कर सकते हैं, that is a fourth, tool for screen recording, ठीक है, next, fifth जो tool है, that is a power software, a power software ultimate, इसको हमें purchase करना पड़ेगा, ठीक है, तो इस purchase करने के लिए, हम यहां से, 59 dollars में हमें यह मिलेगा per year, तो यह काफी costly होगा, so that's why, हम इसको use नहीं करेंगे, बारहल जो बाकी मैंने आपको software या tools बताए हैं, यह ऐसे tools या software हैं, कि जिनके through, हम अपनी screen को record कर सकते हैं, उसके लावे और भी काफी tools हैं, लेकिन मेरे ख्याल में, यह best tools हैं, और इनमें से मैंने जो सबसे पहले वाल आपको वालडर फेल फिल्मोरा बताया है, वह बहुत ही अच्छा tool है, आप उसके अंदर screen recording कर सकते हों, उसके लावा उसी video को, जो आपने record की होगी, उसको edit भी कर सकते हो, ठीक है, तो इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दीजिएगा, मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह video पसंद आई होगी, नहीं कोशिश यह effort पसंद आई होगी, और आपके इंशालत आला यह आपके लिए काफी helpful होगी, अगर आप इस तरह की मजीद videos चाहते हैं, तो इस चैनल के साथ जरूर टorsch हो जाएं, इस video को subscribe करें लिए करें, channel को subscribe कर ले, और video को like करें ताकि मैं आपके लिए और इस तरह की videos बना सकूँ अपना ख्याल रखिएगा, आ आपके पसंदू झाल झाल झाल